नमस्कार बच्चों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने ऑनलाइन संस्थान Pariksha Plus में। कैसे हैं सभी? उत्तर प्रदेश पुलिस कांस्टेबल की 60,244 पद आप सभी के सामने आ चुके हैं और आप लोग इसमें तैयारी में जुट भी चुके हो। और सबसे बड़ी बात है, परीक्षा की तिथि आपकी पहले से डिसाइडेड है 11 फरवरी, नहीं 11 फरवरी तो 18 फरवरी, दोनों में से कोई एक दिन है। अगर हम 11 फरवरी मान के चले तो आपके पास समय बचा है केवल 40 दिन। तो इस 40 दिन में क्या बेहतरीन रणनीति होनी चाहिए, क्या बेस्ट स्ट्रेटजी आपके पास होनी चाहिए, किससे आपको पढ़ना चाहिए, कौन सा नोट्स, कौन सी किताबें, कौन सी class, कौन सी गलती नहीं करनी चाहिए जिससे अधिकतर बच्चे क्या हो जाते हैं, फेल हो जाते हैं। पिछली बार क्या कट ऑफ था, इस बार कट ऑफ क्या जा सकता है, आपके पढ़ाई का टाइम टेबल क्या होना चाहिए, आपका जुनून क्या होना चाहिए, आपका वर्दी पाने का जो सपना है, एक नौकरी पाने का सपना है, एक अपने गांव, अपने शहर, अपने जो बोल सकते हो मोहल्ले में एक जो नाम रोशन करने का जो एक सपना है, वो सपना इस बार साकार कैसे हो सकता है, इस चालीस दिनों में आप इस रणनीति को कैसे शत प्रतिशत हंड्रेड परसेंट यूटिलाइज कर सकते हो, इस पूरे सेशन में हम लोग इसकी बात करने वाले हैं। यदि आप उत्तर प्रदेश पुलिस कांस्टेबल की तैयारी कर रहे हैं तो चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कर लें। टीम Pariksha Plus इसके लिए बहुत बेहतरीन कोर्स निशुल्क में पूरी क्लासेस, पूरी पीडीएफ, पूरी सब कुछ बोल सकते हो कि ए टू जेड आपका बहुत बेहतरीन पूरा फ्री में कोर्स चला रही है, उसकी जिक्र हम लोग बाद में करेंगे। इस सेशन में हम देखेंगे कि 40 दिन की स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए, क्या है सेफ स्कोर, किताबें क्या है, class क्या है, टाइम टेबल, और क्यों सारे के सारे बच्चे फेल होते हैं। हकीकत तो यह है बच्चे कि आपके पास साठ हजार दो सौ चौवालीस पद है, कई जगह यहाँ पे आपको अस्सी हजार भी सुन रहे होंगे, उसमें दस हजार अतिरिक्त जुड़ के आ रहे हैं। फिर भी अगर देखा जाए ओवरऑल अस्सी हजार वैकेंसी, वो सारी वैकेंसीज को मिला के आपके लिए साठ हजार दो सौ चौवालीस पद ही है। और इसमें जो फॉर्म का आवेदन होगा, भर्ती बोर्ड जहां पे पच्चीस तीस लाख बोल रहा है, तीन साल रिलैक्सेशन देने के बाद मैं आपको बता दूं कि इसमें चालीस लाख से कम फॉर्म नहीं पड़ने वाले हैं। तो चालीस लाख में साठ हजार बहुत बड़ी वैकेंसी होती है, लेकिन एक एक पद पे फिर भी बोलूंगा मैं गला काट प्रतियोगिता है, आपको एक एक क्वेश्चन को चैलेंज करना होगा। किस प्रकार से पिछली बार क्यों बच्चे फेल हुए थे, क्या गलती की हुई थी, क्यों वो नहीं कट ऑफ क्लियर कर पाए थे, उन सारी चीजों की हम लोग जिक्र करेंगे, एक एक चीज बहुत अच्छे से पढ़ाएंगे। लेकिन उससे पहले आप लोग ये जान जाइए कि उत्तर प्रदेश पुलिस कांस्टेबल का पूरा का पूरा बैच आपका निःशुल्क है। आप Pariksha Plus यूट्यूब चैनल पे live classes, study material, topic test देख सकते हो, वैलिडिटी उनके टिल एग्जाम तक रहेगी। ये सारा का सारा, ये सारे नोट्स, किताबें भी आपको उस पर मिलेंगी, इसके बारे में बाद में जिक्र करेंगे। सबसे पहले आते हैं, समझते हैं कि आखिर हमें सिलेक्शन लेना है तो किस बिहाफ पे हम सिलेक्शन ले सकते हैं। आपको ये पैटर्न पता होना चाहिए कि उत्तर प्रदेश पुलिस कांस्टेबल में टोटल एक सौ पचास क्वेश्चन होता है और बच्चों ये टोटल जो अंक होता है ये तीन सौ मार्क्स का होता है। अभी पहले जो निगेटिव मार्किंग थी वो जीरो पॉइंट टू फाइव थी, लेकिन अब ये निगेटिव मार्किंग जीरो पॉइंट फाइव की हो गई है, ये माइनस है, आप इसे क्या कर दो, कैंसिल कर दो। मतलब पहले से अभी जो आपके स्कोर होंगे वो और नहीं उठेंगे। और अगर मैं पहले आपका कट ऑफ बता दूं, ये लगातार दो बार वैकेंसी आई थी, एक बार दो हज़ार अठारह में आई थी, एक बार दो हज़ार उन्नीस के आसपास आई थी, एक बार बयालीस हजार के आसपास पद था, एक बार उनचास हजार के पद था।
लगभग एक बार भी 200 प्लस थी, इस वाले वैकेंसी में पहले 225 और बाद में लगभग आपका 185 के आसपास। तो मैं ये बोल सकता हूं मोटा मोटा कि आपका जो कट ऑफ है 185 से 200 नंबर, मैं किसकी बात कर रहा हूं, नंबर की बात कर रहा हूं, जहां पे एक क्वेश्चन आपका कितने नंबर का होता है, दो नंबर का होता है, तो ये आउट ऑफ आपका 300 पिछली बार सिलेबस में जो था, पिछली बार जो कंपटीशन था उस अकॉर्डिंग आपका कट ऑफ गया था। क्या इस बार भी 200 नंबर कट ऑफ जाएगी? सबसे बड़ा प्रश्न यही है। क्या 185 नंबर, 180 नंबर लाना, 200 नंबर लाने में हमारा सिलेक्शन हो जाएगा? सबसे बड़ा प्रश्न यही है। या फिर अगर इसके अतिरिक्त लाना होगा तो आखिर वो सेफ स्कोर क्या होगा, हमें इसकी चर्चा सबसे पहले कर लेनी है। तो बच्चों मैं आपको बता दूं कि जैसे उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती बोर्ड में देखोगे यूपीएसआई की भी वैकेंसी एक साथ निकाल दी, यूपीएसआई की भी आ गई साथ में, साथ में उत्तर प्रदेश पुलिस कांस्टेबल आ गई, साथ में कंप्यूटर ऑपरेटर ऑपरेटर आ गई, बाकी जो पद भी है दस हजार आपके अलग से आ रहे हैं वो भी आएंगे। अल्टीमेटली टोटल अस्सी हजार पदों के लिए और जो टोटल फॉर्म पड़ेंगे वो आपको बता दूं प्रत्येक वैकेंसी में, जैसे 40 लाख अगर उत्तर प्रदेश पुलिस कांस्टेबल में तो कम से कम नहीं तो सात आठ लाख यूपीएसआई में, ऐसे ही कम से कम डेढ़ से दो लाख आपका यूपीएसआई वाले में, सिमिलरली ऐसे आपका सत्तर अस्सी हजार एक लाख के आपकी कंप्यूटर ऑपरेटर या उससे ज्यादा भी पड़ सकते हैं। तो कुल मिला के देखा जाए तो ये बच्चे क्या अलग अलग आ रहे हैं, चालीस लाख दस लाख क्या साठ सत्तर लाख बच्चों के? नहीं, ये वही चालीस लाख कंप्यूटर ये कांस्टेबल वाले बच्चे हैं जो जाके यूपीएसआई में भी बैठेंगे, वही यूपीएसआई वाले बच्चे हैं जो आपकी कांस्टेबल में बैठेंगे। और ये बच्चे जब एक साथ तैयारी करेंगे, सबका सिलेबस सेम है, वही हिंदी सब में पूछा जा रहा है, वही जीएस सब में पूछा जा रहा है, वही मैथ सब में पूछा जा रहा है, वही रीजनिंग सब में पूछा जा रहा है, तो यहाँ पे कांस्टेबल का लेवल तो कम होता है, यूपीएसआई का लेवल ज्यादा होता है, वो बच्चे इसकी मेरिट बढ़ा देंगे। ध्यान देना, जहां पे निगेटिव मार्किंग 0.25 से 0.5 कर दी गई है, हो सकता था कि कट ऑफ नीचे आता, लेकिन कट ऑफ अब नीचे नहीं आएगा क्योंकि सारी वैकेंसी एक साथ आ गई है, कट ऑफ हाई जाएगा। तो आपको यह मान के चलना है कि कम से कम जब आप एक रणनीति बनाओगे कि 300 का आप 70% स्कोर करके आओगे, जिस हिसाब से कंपटीशन है बच्चों, 2018-19 में जब आपकी वैकेंसी आई थी तब इतने ऑनलाइन रिसोर्सेस नहीं थे, इतने बच्चों को पता नहीं था, इतना कंपटीशन नहीं था, इतने किताबें नहीं थी। आज पांच साल में पूरा चीजें चेंज हो चुका है, पूरा एक बोल सकते हो क्रांति आ चुकी है। और उस हिसाब से बच्चे बच्चे के पास प्रत्येक वह, जैसे मैं आपको निःशुल्क कोर्स करा रहा हूं, बहुत सारी संस्थाएं कोर्स करा रही, बहुत सारे लोग बच्चे हर जगह जुड़ के पढ़ रहे हैं, तो ये जाहिर सी बात है शायद सत्तर परसेंट भी कम पड़ जाए। लेकिन आपको अगर वर्दी की कसम है, आपको अगर आपको वर्दी चाहिए, सिपाही बनना है, अपने गांव का नाम रोशन करना है, अपने माँ बाप का नाम रोशन करना है बच्चों, तो ये आज से ही, ये मैं कोई हवा हवाई बातें नहीं कर रहा हूं, जिस दिन आपका पेपर होगा उस दिन देख लीजिएगा, जिस हिसाब से पेपर पिछली बार पूछा था यदि उसी स्तर का पूछ, पूछेगा तो 70% से कट ऑफ किसी कीमत पे कम नहीं जाएगी। 300 का 70% होता है बच्चों 210 नंबर। जब पिछली बार आपकी 225 एक बार चली गई थी तो ये 210 शायद मैं बहुत कम भी बोल सकता हूं, इसके ऊपर ही रहना है, इसके नीचे एक भी अंक मत लाना। इसके ऊपर आप 300 पहुंचने में कितना भाई मेहनत कर दो वो बात अलग है, लेकिन 210 से कम नहीं करना है। अब हम समझते हैं कि पिछली बार वैकेंसी चालीस हजार ही थी, लेकिन आप ऐसे समझो कि वैकेंसी इस बार साठ हजार है, तो आप ये क्यों नहीं सोच रहे हो पहले बयालीस हजार दो हजार अठारह में आ चुकी थी, उसके बाद फिर आपका 2019 में आई, कुछ महीने बाद आई बोल सकते हो, तो चालीस चालीस अस्सी हजार पिछली बार भी थी, पिछली बार तो लगभग नब्बे हजार वैकेंसी थी, उस हिसाब से तो साठ ही हजार वैकेंसी है, तो कट ऑफ तो और बूम करना चाहिए, तो दिमाग में रखना। लेकिन फिर भी कितना भी कितना भी आगे चला जाए ये नंबर 230 से ऊपर नहीं जाएगा, इस बात की भी गारंटी है। तो जो सेफ स्कोर आपका है वो 210 से 230 के बीच में है, लेकिन सबसे बड़ा चैलेंज है गुरुजी ये नंबर हम लाएं कैसे। तो अगर आपको मुझे बताओ कमेंट में कि सिपाही बनना है कि नहीं, वर्दी चाहिए कि नहीं, और अगर बच्चा वर्दी चाहिए तो सिपाही बनना है आपको, तो सुन लो भावे सिपाहियों, आपको केवल और केवल दो विषय पे बहुत ज्यादा फोकस करना है, वो है आपका हिंदी और रीजनिंग। क्यों हिंदी और रीजनिंग फोकस करना है मैं आपको बताता हूं इन शॉर्ट। हिंदी के टोटल क्वेश्चन आप यहां पे देख रहे हो कितना दिया हुआ है, सैंतीस। आपको हिंदी के टोटल क्वेश्चन दिए हुए हैं सैंतीस, और जो रीजनिंग का क्वेश्चन दिया होता है, रीजनिंग का क्वेश्चन भी दिया होता है सैंतीस। अभी जो मैथ्स का पार्ट होता है, मैथ्स में भी क्या होता है रीजनिंग, और इसमें करीबन 19 से 20 क्वेश्चन ही मैथ्स होते हैं, बाकी जो क्वेश्चन होते हैं 18-19 क्वेश्चन वो आपके क्या होते हैं रीजनिंग। तो ज्यादा से ज्यादा 18-19, कम से कम 15 क्वेश्चन कम से कम आपका रीजनिंग का पूछा ही जाएगा। और अगर रीजनिंग आप ये यहां मैं मिनिमम 15 जोड़ लूं, ये 37 क्वेश्चन, ये 37 क्वेश्चन, ये आपका लगभग 74 क्वेश्चन, और 74 और 15 अगर देखा जाए तो ये नब्बे, नब्बे प्लस क्वेश्चन तो आपका केवल दो विषय है। मतलब आप केवल दो विषय बहुत ज्यादा पढ़ लो अच्छे से, आपका 90 नंबर यहीं पे कवर हो जाएगा। लेकिन क्या आप दो विषय करके 90 क्वेश्चन सारे के सारे सही कर लोगे? नहीं बच्चों, मुझे पता है कि आप सब लोग गलतियां करोगे, बहुत सारे प्रश्न होंगे जहां पे सिली मिस्टेक होंगी, बहुत सारे प्रश्न होंगे जहां पे आपको उत्तर नहीं आ रहे होंगे, तो मैं ये मान के चलता हूं इसका बहुत ज्यादा कर पाओगे तो इसका 90% बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस लोगे तो स्कोर कर पाओगे। मतलब मैं ये समझूं कि इस 90 में आपके जो सही होंगे वो 80 सही होंगे, अगर 10 गलत भी हो जाते हैं जो बहुत मेहनत कर लोगे तो आपका एक चौथाई और भी कट जाएगा, मतलब कि 2 नंबर और कट जाएगा। तो आप इन दो विषय से कम से कम 75 से 80 क्वेश्चन के बीच में टारगेट करो। 75 से 80 क्वेश्चन का मतलब हो गया बच्चों कि 150 से 160 नंबर। और मैंने आपका सेफ स्कोर क्या बताया, मैंने आपको सेफ स्कोर बताया है क्या कि सेफ स्कोर आपका 210 से लेके 230 के बीच में होना चाहिए। अगर आप 150 160 यहां पहुंच जाते हो तो आपको अब नंबर कितने चाहिए 210 230 लाने के लिए? आपको ज्यादा से ज्यादा 50 40 या आप ऐसे बोल सकते हो 50 से 70 नंबर आपको और चाहिए। 50 से 70 नंबर लाने के लिए आपको 25 से 35 क्वेश्चन आपको और करने हैं और ये 25 से 35 क्वेश्चन आप कहां से सही करोगे उसको मैं बताता हूं। अब आते हैं हम लोग जीएस के पोर्शन में। हम लोग आते हैं जीएस के पोर्शन में। जो बच्चों जीएस आपका होता है, जो जीएस होता है वो 38 होता है, लेकिन इस जीएस में आप केवल क्या पढ़ लो, आप यूपी जीके पढ़ लो, आप केवल क्या पढ़ लो, आप करंट पढ़ लो, आप ये दो विषय केवल पढ़ लो जहां से कंफर्म क्वेश्चन पूछा जाएगा और पता है क्या पूछा जाएगा। जैसे उत्तर प्रदेश की झील, उत्तर प्रदेश में प्रमुख मुख्यालय, उत्तर प्रदेश की प्रमुख जो बोल सकते हो इतिहास, उनका जो भूगोल, उत्तर प्रदेश का जो बोल सकते हो राज व्यवस्था, ये मेन मेन चीज केवल स्टैटिक टाइप में पढ़ लोगे और करंट अच्छे से पढ़ लोगे तो इन दोनों को मिला के ही आपका कम से कम पांच से छह क्वेश्चन यहां पे और कम से कम पांच से छह क्वेश्चन यहां पे कंफर्म आपका बन जाएगा, यानी कि आप बारह क्वेश्चन यहां पे कवर कर लिए। केवल पूरे जीएस की बात कर रहा हूं मैं, केवल आप यहां पे कवर कर लिए। और एक आपका जो मैथ्स पोर्शन बच रहा है, मैथ्स आपको बिल्कुल नहीं आती जिन बच्चों को, उनको भी बता रहा हूं। अभी आप सिलेबस देखोगे, मैं आपको एक एक करके सिलेबस दिखाऊंगा। ये मैथ्स का सिलेबस है बच्चों, इसमें बहुत सारी टॉपिक है, लेकिन अगर नंबर सिस्टम ले लिया जाए, सिंप्लीफिकेशन ले लिया जाए, डेसिमल फ्रैक्शन ले लिया जाए, एचसीएफ और एलसीएम ले लिया जाए, तो केवल सिलेबस के इतने पार्ट से, सिलेबस के इतने पार्ट से बच्चों कम से कम आठ से नौ क्वेश्चन बन जाता है। आठ से नौ क्वेश्चन बन जाता है। बाकी सबसे एक ही एक क्वेश्चन पूछेगा, टेबल ग्राफ से क्वेश्चन नहीं होगा आपका। मैं पहले बता दूं, ये ये वाला पार्ट से क्वेश्चन नहीं होगा, पहले बता दूं, ये केवल सिलेबस में लिखा भी है, मेंसुरेशन लिखा है तो उससे केवल एक क्वेश्चन, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। अगर आप ये चाहते हो कि मैथ बहुत कम मेहनत में आ जाए तो आप इन टॉपिक को जरूर अच्छे से पढ़ लो। फिर आपका एक क्वेश्चन परसेंटेज, एक क्वेश्चन रेशियो, एक क्वेश्चन आपका सिंपल इंटरेस्ट, एक आपका क्या होता है पार्टनरशिप, एक आपका प्रॉफिट लॉस, इन सबसे टाइम स्पीड डिस्टेंस से टाइम एंड वर्क से एक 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 क्वेश्चन पूछेगा। आप पूरा चैप्टर पढ़ोगे, एक क्वेश्चन कर पाओगे। आप केवल यहाँ पे ये पूरा ही एक ही चैप्टर है केवल पढ़ लोगे, आठ नौ क्वेश्चन कर लोगे। तो मैं ये कहता हूं कि अगर आपकी मैथ बहुत कमजोर है तो मैं आपको इतना सलाह दूंगा कि आप केवल नंबर सिस्टम कौन सा, आप केवल संख्या पद्धति चैप्टर पढ़ लो और इसमें एलसीएम एचसीएफ जो भी सारी चीजें हैं ये आप केवल पढ़ लेते हो तो आठ से नौ क्वेश्चन आप यहां पे कर लेते हो। मतलब जो मैंने आपको टारगेट दिया बीस पच्चीस आपका बच रहा है, आप यहां पे देखो तो बीस क्वेश्चन आप यहां पे पहुंच गए। अब आपको क्या चाहिए सिलेक्शन के लिए, एक हाईएस्ट, मैं उस उस सिचुएशन को लेके चल रहा हूं जब कट ऑफ बहुत हाई जाएगी और उस हिसाब से आप केवल पांच से दस क्वेश्चन पीछे हो तो या तो यहां पे एक्यूरेसी मेंटेन कर लो, इतनी मेहनत कर लो बच्चों कि जो मैं नब्बे में आपको अस्सी जोड़ के चल रहा हूं ना, आप मुझे गलत साबित कर दो, इस नब्बे में आप पचासी प्लस सही कर दो, तो ये पांच आपका कवर हो जाएगा। और आप जीएस के अन्य जो पोर्शन बचे हुए हैं, मैथ्स के अन्य जो पोर्शन बचे हुए हैं, उससे तीन चार क्वेश्चन भी छीन लेके आ जाएगा, आ जाओगे ना, तो आप हाईएस्ट स्कोर पे पहुंच जाओगे दो सौ तेईस, जो किसी दशा में जा सकती है। तो सेफ स्कोर आपको दो सौ दस, दो सौ बीस के आसपास लेके चलना है। इतना अगर आप स्कोर ले आते हो तो आपका हो जाएगा, जिसमें आपका सिलेक्शन कौन करवा रहा होगा, सिलेक्शन आपका हिंदी और रीजनिंग। तो कसम खा लो आप वर्दी की कि आपको हिंदी और रीजनिंग में एक भी प्रश्न गलत नहीं करना है। आसान विषय होता है, मल्टीपल टाइम पढ़ोगे तो आपका सिलेक्शन कंफर्म हो जाएगा, कोई बच्चा रोक नहीं पाएगा। और कैसे सिलेक्शन होगा, अब सबसे बड़ी समस्या आती है कि सर जी पढ़े कहां से। हम जनरल नॉलेज की बात करते हैं तो इसमें इतनी सारी चीजें पढ़ी हैं, लेकिन ये सिलेबस आपको केवल देखने भर का है, जितना मैंने आपको बोल दिया। अब पूरा इतिहास में वो कुछ भी पूछ लेता है, वो पूरे, क्योंकि सामान्य विज्ञान लिख दिया, पूरा विज्ञान बहुत बड़ा है, आप क्या पढ़ लोगे। आपका भारत का इतिहास बहुत बड़ा है, भारत का संविधान बहुत बड़ा है, अर्थव्यवस्था बहुत बड़ी है, लेकिन आपको इन सब पे नहीं, आपको छोटे छोटे टॉपिक से उत्तर प्रदेश की शिक्षा संस्कृति, यहाँ पे भूगोल तथा ये आपको करना है, उसके बाद फिर पड़ोसी देशों के बीच संबंध, ये सारी चीजें करनी है। और अगर एज पर सिलेबस बना तो ये सारे टॉपिक को भी आपको कवर करना है, यहाँ से क्वेश्चन बन जाएंगे, बच्चा इसको पढ़ता नहीं है, गलत कर देता है। तो ये सारी चीजें आपको Pariksha Plus में एक एक टॉपिक बहुत बेहतरीन तरीके से निःशुल्क में कवर करा दी जाएंगी। आप इतना मैं आपको बता दूं कि आपको हिंदी और हिंदी और रीजनिंग जितना जितना आपको हिंदी और रीजनिंग पढ़ना है वो आप पढ़ लो। हिंदी रीजनिंग आप कहां से पढ़ लो, हिंदी रीजनिंग आपको Pariksha Plus पे बहुत बेहतरीन आपको पढ़ाई जा रही है, पढ़ाया सब जा रहा है, लेकिन मैं बता रहा हूं कि पढ़ना क्या है। आप Pariksha Plus का पढ़ लो, इसके लिए किसी की बुक आई है आप किसी की बुक भी लगा लो, जितना हो सकता है उतना आप प्रैक्टिस कर लो, ये सारा फंडा इसके लिए अपना लो। लेकिन जीएस और मैथ्स, जीएस और मैथ्स के लिए आप केवल और केवल Pariksha Plus की जितनी क्लासेस होती हैं आप केवल इतना कर लो बस, आपको ना अलग से नोट्स पढ़ने की जरूरत पड़ेगी, ना अलग से किताबें पढ़ने की जरूरत पड़ेगी, कुछ नहीं करना पड़ेगा। जीएस और मैथ्स, मैथ्स आपको खुद मैं पढ़ा रहा हूं, गारंटी है। उन्नीस बीस प्रश्न पूछा तो उन्नीस बीस सही कराने का एक एक क्वेश्चन आपका पेपर में छपा दूंगा, बस ये बात अलग है कि आप उसमें से सही कितना करते हो। ऐसे ही जीएस में एक एक टॉपिक आपका छप जाएगा, एक एक प्रश्न छप जाएगा, लेकिन आप में कितनी क्षमता है सही करने की, ये आप पे डिपेंड करता है। तो इसके लिए आप Pariksha Plus के साथ साथ आप किताबें प्रैक्टिस लगाते रहो, लेकिन इसके लिए केवल और केवल Pariksha Plus पढ़ो। Pariksha Plus यूट्यूब चैनल पे आप जाओगे, यहीं पे जहां पे आप वीडियो देख रहे हो, आप इस पे जाओगे, प्लेलिस्ट पूरी बनी हुई है, सारी प्लेलिस्ट में मैथ की अलग, रीजनिंग की अलग, मानसिक अभिरुचि की अलग, हिंदी की अलग, जीएस की अलग, यूपी जीके की अलग, एक एक प्लेलिस्ट बनी हुई है, सब में लाइन से वीडियो लगी हुई है, आप उसे निःशुल्क देखो। और इस बात की भी मैं गारंटी दे रहा हूं कि बच्चों जो ये आपके लिए मैं निःशुल्क कोर्स लेके आ रहा हूं, इसमें जो आपके इतने सारे, ये उसके टाइम टेबल हैं, आठ बजे आपकी मानसिक अभिरुचि, तीन दिन स्टैटिक जीके, नौ बजे रीजनिंग, दस बजे मैथ, ग्यारह बजे करंट जीके, दो बजे विज्ञान और यूपी जीके, तीन बजे हिंदी, चार बजे उसी जो क्लासेस होती है उनकी प्रैक्टिस लगातार तीन चार घंटे, और उसके बाद रात के साढ़े नौ बजे हम इतिहास भूगोल। ये इतनी सारी क्लासेस सुबह से शाम तक आप खुद पहले क्वालिटी देख लेना, फिर आके आप इस वीडियो में कमेंट करना, हाँ सर क्या गजब क्वालिटी हो रही है।
एक रुपए भी आपके लिए इसके लिए नहीं जा रहा, लिया जा रहा है। और इसका पूरा का पूरा रिकॉर्डेड आपको Pariksha Plus ऐप पे भी दिया जा रहा है। आप Pariksha Plus ऐप डाउनलोड कर लो। Pariksha Plus ऐप पे जैसे आप माई कोर्सेज सेक्शन में जाओगे आपको ये बैच लगा मिलेगा। इस बैच में सारी टाइम टेबल, साइंस, मैथ सब कुछ आपको लगा मिलेगा। ये सब कुछ आपको निःशुल्क में दिया जा रहा है बच्चों। और आपको निःशुल्क में मैं खुद, अरुण सर हिंदी के लिए, रीजनिंग के लिए आशीष सर, हिस्ट्री ज्योग्राफी के लिए फहीम सर, पॉलिटी यूपीजी के मेंटल एप्टीट्यूड के लिए रमन सर, साइंस के लिए नवीन सर, और उसके बाद पुलिस स्टैटिक जी के जो है सर्वेश सर। आपको देखा जाए सात से आठ फैकल्टी डिफरेंट आपको यहाँ पे पढ़ा रही है, वो भी निःशुल्क, बहुत बेहतरीन तरीके से। तो 40 दिन में आप कर सकते हो, लेकिन आपको फॉलो क्या करना है, ज्यादा से ज्यादा हिंदी और रीजनिंग पढ़ना है और मैथ्स और जीके केवल आपको Pariksha Plus से पढ़ना है। अगर इतना कर लिए तो यकीन मानिए आपका हो जाएगा। क्या टाइम टेबल आपका होना चाहिए? आप अगर इतने घंटे हमारे साथ मेहनत करने के लिए तैयार हो, इसे आप जोड़ लो कितने घंटे होते हैं दिन के, 10-10 घंटे आपको टीम Pariksha Plus मेहनत करवा रही है। और अगर ये 10 घंटा आप हमारे साथ लग गए, ये 10 घंटा आप हमें जुनून के साथ आप हमारे साथ बिता लिए, तो यकीन मानिए एक एक प्रश्न आपका परीक्षा में जो पेपर में आपका आएगा वो सब कुछ आपको class से मिलेगा, वो सब कुछ आपको नोट से मिलेगा, वो सब कुछ आपको पीडीएफ से मिलेगा। आपको कुछ भी अतिरिक्त पढ़ने की जरूरत नहीं है। तो आपको बस क्या होना है, आपको बस एक दृढ़ संकल्प लेना है, आपको भटकाव नहीं करना है कि ये कुछ कह रहे हैं, ये कुछ कह रहे हैं। आपको बस सोच समझ के अच्छे से एक जगह लग जाना है, तैयारी स्टार्ट कर देनी है। आपकी एक सप्ताह पहले से क्लासेस चल रही हैं, आप उन क्लासेस को भी कवर करो, आगे भी क्लासेस होती रहेंगी। आप जब class करोगे तो आपको खुद पता लगेगा कि ये जो बैच है बिल्कुल जीरो से, बिल्कुल जीरो से आपको एकदम सिलेक्शन लेवल तक करवाया जा रहा है। मतलब हम शून्य से ऐसा बच्चा जिसे कुछ भी नहीं आता है वो भी, और ऐसा बच्चा जो बहुत विद्वान है वो भी, दोनों को हम बराबर लेके सिलेक्शन तक करवाएंगे। और इस बात की गारंटी है, इस बात की गारंटी है कि अगर आप, अगर आप हमें 10 घंटा दे देते हो तो आपको आपकी सिपाही की वर्दी अवश्य दिला देंगे, कुछ भी हो जाए। ये 40 दिन की रणनीति आपको अपना लेनी है। इस 40 दिन सबसे ज्यादा रीजनिंग, हिंदी, उसके बाद आपको जीएस और मैथ। सबसे कम समय आपको जीएस में देना है, क्योंकि ये आपकी पढ़ाई के दरमियान सबसे ज्यादा समय ले जाएगा, आपके स्कोर को सबसे कम करेगा। और पिछली बार भी जिन बच्चों का सिलेक्शन नहीं हुआ था, ये मैंने आपको जो लिखा क्यों पिछली बार हुए थे फेल, क्योंकि ज्यादा से ज्यादा बच्चे क्या पढ़ रहे थे, पढ़ने में आसान क्या लगता है जीएस, पढ़ने में आसान क्या लगता है, उसी में पूरा टाइम बर्बाद कर दिए और क्वेश्चन इतना दूर दूर से पूछा कि एक भी सही नहीं कर पाए। इस कारण से बच्चे फेल हो गए थे। आपको वो गलती नहीं करना है, आपको ये, ये खुद चुनना है कि आप इस फेल की कैटेगरी में आ रहे हो या 40 कैटेगरी में। आप वर्दी चाह रहे हो, आप पुलिस भर्ती बोर्ड की इस वैकेंसी के लिए अपने आप को उत्तर प्रदेश पुलिस का सिपाही बनना देखना चाह रहे हो, माँ बाप का सपना पूरा करना चाह रहे हो, अपने गांव का सपना, अपने गांव में नाम रोशन करना चाह रहे हो, ये आपको खुद डिसाइड करना है। तो लग जाइए अभी से, जोश भर लीजिए अपने अंदर। 40 दिन अगला टीम Pariksha Plus के साथ लग जाइए। चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, जो भी वीडियो है उसे आप रिमाइंड कर लीजिए और प्लेलिस्ट में जाके पहले पुरानी वीडियो देख लीजिए। और जो मैंने आपको टाइम टेबल दिया है, इसे टाइम टेबल से बच्चा आप दस, दस घंटे से ज्यादा आप हमारे साथ मेहनत करने के लिए आप हमसे वादा कर लीजिए, आप हमसे यहीं पे जुड़ जाइए। तो वादा करते हैं, कर लीजिए आप, कमेंट में मुझे बोलिए हाँ सर मैं वादा करता हूं कि टीम Pariksha Plus जिस हिसाब से लेके चल रही है उस हिसाब से हम तैयारी करेंगे। और मैं उन बच्चों को अभी जो लगातार क्लासेस कर रहे हैं उनसे भी हाथ जोड़ के विनम्र विनती करूंगा कि आप लोग Pariksha Plus का जो भी फीडबैक है, अच्छा है बुरा है जो भी, आप कमेंट बॉक्स में अपने मन से लिखो ताकि आने वाला बच्चा जान पाए Pariksha Plus क्या क्वालिटी दे रहा है। जो पेड class में कोई नहीं दे पा रहा है उससे कहीं गुना क्वालिटी टीम Pariksha Plus आपको निःशुल्क में दे रहा है। तो 40 दिन की स्ट्रेटजी उम्मीद है आपके अंदर एक जोश भरेगी, आपको, आपको तैयारी में एक सही मार्गदर्शन करेगी, आपको एक सही रास्ता दिखाएगी और इस तैयारी के बदौलत आप इस वर्दी को पहनोगे भी। फिर मिलेंगे सिपाहियों, बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार, जय हिंद।